आज की इस वीडियो में बात करेंगे IRFC के बारे में, जो कि अगले ट्रेडिंग सेशन के लिए लेवल्स क्या बन रहा है उसके ऊपर हम बात करेंगे IRFC share में। और भी काफ़ी सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं। वीडियो को पूरा लास्ट तक आप देखते रहिए एंड अभी तक आपने अगर इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। बाकी आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो ताकि आगे आने वाला कोई वीडियो आपसे मिस ना हो। शुरुआत करते हैं इस वीडियो को। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बोलना चाहूँगा, टेलीग्राम पे अभी तक हमें आपने फॉलो नहीं किया है तो आप वहाँ पे जाकर फॉलो कर सकते हो। छोटे मोटे अपडेट्स के लिए यहाँ पे सब्सक्राइब फॉलो जो भी कर सकते हो जाकर टेलीग्राम पे। आप जाएंगे टेलीग्राम पे सर्च करेंगे ऊपर में और यहाँ पे सर्च बटन पे आप सर्च करेंगे The Market Actions, जो भी हमारा चैनल का नाम है, और काफ़ी सारे लोग वहाँ पे जुड़ रहे हैं धीरे धीरे, आप भी जाकर जुड़ सकते हो हमारे साथ जो भी है। शुरुआत करते हैं इस वीडियो को, देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें आज के इस वीडियो में हमें देखने को मिल रहा है जो भी है। सबसे पहले बात करेंगे इंडेक्सेस का, आज के दिन हमें क्या जो है देखने को मिला। बात करेंगे बैंक निफ्टी का सबसे पहले, तो आज के दिन देखेंगे थोड़ा सा हम ध्यान देंगे इंडेक्सेस पे। तो बैंक निफ्टी में देखेंगे कल का जो प्रीवियस क्लोज था जो भी देखेंगे उससे ऊपर ओपन हुआ, गैप अप ओपनिंग, उसके बाद डाउन हुआ, प्रीवियस क्लोज से भी डाउन गया, उसके बाद फिर एक तेज़ी हमें देखने को मिला यहाँ पे। और उसके बाद आप देखेंगे एक रेंज में ट्रेड किया पूरा दिन। आप देखेंगे मतलब आप एक बीच में थोड़ा सा मोमेंट एक बड़ा सा देखने को मिला था, छोटा कह सकते हो फिर भी, बट उसके बाद फिर से हमें संभलता हुआ नजर आया, एक रेंज में ट्रेड करता हुआ नजर आया, जो कि साइडवेज ट्रेंड भी आप इसे कह सकते हो कि ट्रेडिंग मतलब जो भी आप देखेंगे यहाँ पे। बात करेंगे निफ्टी फिफ्टी का, तो सेम यहाँ पे थोड़ा गैप अप ओपनिंग जो भी हुआ और उसके बाद डाउन हुआ, प्रीवियस क्लोज से भी डाउन गया, उसके बाद फिर तेज़ी देखने को मिला और फिर संभलते हुए नजर आया और फिर वहीं जो बैंक निफ्टी में देखने को मिला। और फिलहाल बीच में एक मोमेंट थोड़ा सा बड़ा हमें देखने को मिला था, बट फिर भी संभलता हुआ नजर आया। और पूरा देखा जाए तो एक साइडवेज ट्रेंड में हमें आज के दिन हमें मार्केट ट्रेड होते हुए दिखा। बात करेंगे और भी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में। आज का जो मेन टॉपिक है उसके ऊपर चलते हैं। यहाँ पे indian railway finance corporation limited, दोस्तों आप देखेंगे indian railway finance corporation limited 97.40 का प्राइस चल रहा है अभी के टाइम में। आज के दिन की अगर हम बात करें परफॉर्मेंस क्या है उसको मैं आपको रिफ्रेश करके फिर से दिखाता हूँ यहाँ पे सारी चीज़ें। 97.40 का प्राइस चल रहा है। आज के दिन हमें गिरावट जो है देखने को मिला है 0.36% का स्टॉक में। प्रीवियस क्लोज क्या था 97.75 का। ओपन कितना पे हुआ 98.50। गैप अप ओपनिंग यहाँ पे हमें देखने को मिला, मतलब ऊपर यहाँ पे ओपन हुआ प्रीवियस क्लोज को भी तोड़ के ओपन ऊपर यहाँ पे देखेंगे ऊपर ओपन हुआ। उसके बाद यहाँ पे कह सकते हो 99.30 का हाई लगाया, 96.55 का लो लगाया और क्लोज कितना पे हुआ 97.40 आप यहाँ पे देख सकते हो। जितना पे ओपन हुआ उससे नीचे आके क्लोज हुआ और देखेंगे यहाँ पे, और जितना पे कल प्रीवियस क्लोज था उससे भी नीचे क्लोज हुआ आज के दिन। दोस्तों अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे 0.36% का गिरावट जो है आज के दिन देखने को मिला है। मार्केट क्लोज होने हो जाने के बाद भी आप देखेंगे यहाँ पे अभी के टाइम में जब मैं वीडियो को शूट कर रहा हूँ उस टाइम पे मैं आपको डाटा दिखा रहा हूँ। यहाँ पे 23,303 क्वांटिटी यहाँ पे बाई साइड में लगा हुआ है, आप देखेंगे।
और भी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में अगर हम बात करेंगे, डिलीवरी पोजीशन आप देखेंगे, क्वांटिटी ट्रेड कितना हुआ है टोटल सात करोड़ सतहत्तर लाख पच्चीस हज़ार चार सौ सात quantity total traded. Deliverable quantity कितना है टोटल में से आप देखेंगे यहाँ पे एक करोड़ पचासी लाख तेरह हज़ार नौ सौ छियालीस, तेईस परसेंट लगभग तेईस चौबीस परसेंट के आसपास यहाँ पे डिलीवरेबल क्वांटिटी आज के दिन ट्रेड होते हुए हमें दिखा है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो twenty three point eight two percent. वहीं पे काफ़ी सारे ऐसे भी मार्केट में स्टॉक हैं जहाँ पे पचास परसेंट से भी ऊपर का डिलीवरी में क्वांटिटी हमें ट्रेड होते हुए दिख रहा है, पचास परसेंट से भी ऊपर का, चालीस परसेंट, पैंतालीस परसेंट, तीस परसेंट, पैंतीस परसेंट ऐसे देखने को मिल रहा है। बट इसमें अगर हम बात करेंगे तो आज के दिन कह देख सकते हो यहाँ पे पच्चीस परसेंट से भी नीचे का हमें जो भी कह सकते हो बाइंग मतलब डिलीवरी में हमें देखने को मिला आज के दिन की अगर हम बात करेंगे। फिलहाल और भी काफ़ी सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं इस वीडियो में। वीडियो को पूरा लास्ट तक आप देखते रहिए एंड अभी तक आपने अगर इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। बात करेंगे अगले ट्रेडिंग सेशन के लिए लेवल्स क्या बन रहा है उसके ऊपर और भी कुछ, उसके बाद और भी कुछ इन्फॉर्मेशन हम बात करेंगे। अगले ट्रेडिंग सेशन के लिए अगर हम बात करेंगे लेवल्स क्या बन रहा है वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। वीडियो को पूरा लास्ट तक आप देखते रहिए। सबसे पहला जो Level डाउन साइड के लिए बन रहा है जिस तो मतलब यहाँ पे जिस पे आप ध्यान दे सकते हो अगर आपको गिरावट देखने को मिलता है तो वो Level हम यहाँ पे देखते हैं, जो कि कुछ इतना का Level रहेगा। अगर आपको गिरावट देखने को मिलता है तो सबसे पहला Level कुछ इतना पे आप ध्यान दीजिएगा, नाइन्टी सिक्स पॉइंट सिक्सटी का Level. इसको अगर ये ब्रेक करता है डाउन साइड में नेक्स्ट Level की दोस्तों अगर हम बात करेंगे वो Level क्या है उसके भी ऊपर हम बात कर लेते हैं, जो कि कुछ इतना का Level रहेगा, जो कि आप यहाँ पे देखेंगे कुछ ये वाला Level 94 का Level 93.99 मैंने ड्रॉ किया है, 94 का, आप इस पर ध्यान दीजिएगा 94 का Level. ये कुछ दो, दो Level डाउन साइड में है, जो कि अगर आपको गिरावट देखने में मिलता है तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे काफ़ी अच्छा सपोर्ट है पहले भी। और बात करेंगे अप साइड के लिए, यानी अगर आपको तेज़ी देखने को मिलता है तो किस Level पे आप ध्यान दे सकते हो वो भी हम देख लेते हैं। वीडियो को पूरा लास्ट तक आप देखते रहिए। यहाँ पे देखेंगे सबसे पहले अप साइड का पहला Level क्या बन रहा है, तो कुछ इतना का Level रहेगा अप साइड में सबसे पहला, जो कि मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ। आप देखेंगे यहाँ पे 99.30 का Level सबसे पहला, इसको अगर ये ब्रेक करता है नेक्स्ट Level की दोस्तों अगर हम बात करेंगे क्या Level बन रहा है, जो कि कुछ इतना का Level रहेगा, आप देख सकते हो कुछ ये वाला Level आप देखेंगे यहाँ पे 102 का Level अगर इसको ब्रेक करता है तो। तो ये कुछ Level है जो कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में आप ध्यान दीजिएगा। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे IRFC share में तो अगर आपको गिरावट देखने को मिलता है डाउन साइड में ये दो Level, अगर आपको तेज़ी देखने को मिलता है अप साइड में दो Level जो भी है। और बाकी और भी कुछ देख लेते हैं यहाँ पे। और अगर हम बात करेंगे यहाँ पे IRFC के बारे में और भी कुछ इन्फॉर्मेशन, तो आपने देखा होगा यहाँ पे अगर टोटल हम देखें चार्ट ऑल टाइम का, तो लगातार ये स्टॉक आप देखेंगे इतना टाइम लगातार एक रेंज में ट्रेड किया, लगातार एक रेंज में ट्रेड किया, मतलब कह सकते हो पच्चीस छब्बीस रुपये से नीचे उन्नीस रुपये से ऊपर, मतलब कह सकते हो यहाँ पे ऐसे इस रेंज में ट्रेड किया लगातार। उसके बाद एक तेज़ी हमें देखने को मिला और तेज़ी के बाद अगर देखेंगे तो फिर एक रेंज में यहाँ पे ट्रेड करने लगा।
फिर एक तेज़ी देखने मिला थोड़ा सा, फिर एक रेंज में ट्रेड किया, फिर एक बड़ा सा तेज़ी देखने को मिला हमें और उसके बाद फिर से एक रेंज में ट्रेड किया और फिर एक बड़ा सा तेज़ी अभी देखने को मिला है और फिर से एक रेंज में थोड़ा थोड़ा अभी ट्रेड करते हुए हमने नज़र आ रहा है। उतना बड़ा रेंज अगर नहीं बना है फ्लैट, बट फिर भी अभी के टाइम में थोड़ा थोड़ा कह सकते हो अगर यहाँ पे रेंज में ट्रेड करता हुआ नज़र आ रहा है। तो यहाँ पे आप चीज़ एक नोटिस करेंगे कि स्टॉक कुछ दिन तक, कुछ महीनों तक लगातार एक रेंज में ट्रेड करता है और फिर एक ज़बरदस्त तेज़ी आता है, फिर थोड़ा सा डाउन होता है, फिर एक रेंज में ट्रेड करता है, फिर ज़बरदस्त तेज़ी आता है। यहाँ पे ये रेलवे के स्टॉक में अगर देखा जाए तो काफ़ी सारे रेलवे का स्टॉक है जो भी है, जहाँ पे आप जाके खुद देख सकते हो कि ये सब चीज़ें हमें लगातार रेलवे स्टॉक में देखने को मिल रहा है। सबसे ज़्यादा हमें यहाँ पे IRFC में मैंने नोटिस किया है ये चीज़। और कहीं ना कहीं दोस्तों अगर हम बात करेंगे तो ये चीज़ सही भी है अगर देखा जाए तो, बिकॉज किसी भी स्टॉक में लगातार अगर आप तेज़ी हो और फिर आप यहाँ पे एंटर कर लेते हो, हो सकता है फिर दो परसेंट के बाद तेज़ी हो, फिर एक बड़ा सा अगर गिरावट यहाँ पे हो जाए, चाहे वो प्रॉफिट बुकिंग के चलते हो या फिर कह सकते हो और किसी न्यूज़ के चलते हो, तो फिर आप पैनिक हो जाते हो और मतलब यहाँ पे डरने लगते हो अगर हम बात करें जो नए नए इन्वेस्टर्स होते हैं, और फिर यहाँ पे एग्जिट कर लेते हैं। फिर जब बढ़ता है तो फिर वो कहते हैं अच्छा अच्छा मौका छोड़ दिया हमने। तो कहीं ना कहीं मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है, कोई भी स्टॉक हो इन्वेस्टमेंट करना है, लगातार तेज़ी में है स्टॉक। अब वो तेज़ी में है तो कितना परसेंट तक तेज़ी लगातार रहेगा वो किसी को नहीं पता है, कोई हंड्रेड परसेंट नहीं बता सकता है। तो कहीं ना कहीं अगर लगातार तेज़ी में हो सकता है बीस परसेंट का तेज़ी हो, गिरावट हो, हो सकता है बीस परसेंट का तेज़ी ना हो, यहाँ पे लगातार पचास परसेंट का तेज़ी हो उसके बाद गिरावट हो। कहीं आपने पचास परसेंट का तेज़ी हुआ तब तक यहाँ पे खरीदा, यहाँ पे तब तक वहाँ से गिरावट हो गया। काफ़ी बार ऐसा हुआ है। जैसे अगर हम बात करें इरेडा शेयर में काफ़ी लोगों ने इन्वेस्टमेंट किया एक सौ बीस के प्राइस पे, एक सौ सौ पे किया होगा, नब्बे पे किया होगा, पंचानवे पे किया होगा, एक सौ दस पे भी किया होगा, लगातार तेज़ी रहा, लगातार तेज़ी रहा। जिन्होंने एक सौ बीस पे किया होगा लग गिर गया नीचे, प्रॉफिट बुकिंग जब ज़बरदस्त हुआ देखने को मिला हमें। मतलब जो भी अपना हाईएस्ट लगाया हुआ था इरेडा एक सौ बीस लगाया हो या फिर जो भी अपना हाईएस्ट लगाया हो। और कहीं ना कहीं दोस्तों अगर हम बात करेंगे यहाँ पे, और एक चीज़ मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है और हर वीडियो में आपको बताता हूँ कि ताकि आप लोगों को अच्छा समझ में आ जाए मार्केट में करना क्या है। आपको अगर समझ में नहीं आ रहा है कि किसी भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना है या फिर क्या करना है, किस स्टॉक में करूँ, तो एक चीज़ आप देखो यहाँ पे, सबसे पहला बात, कोई भी कंपनी हो उसका आप काम उठाओ, मतलब काम देखो उसका काम क्या कर रहा है कंपनी। अगर काम ऐसा कर रहा है जो कि आपको लगता है आने वाले टाइम में ग्रो होने वाला काम है, जैसे आईटी सेक्टर हो गया, और बात करेंगे यहाँ पे केमिकल भी है, और सबसे ज़्यादा ग्रोइंग सेक्टर अभी के टाइम में क्या है, power sector, renewable energy sector सबसे ज़्यादा ग्रोइंग में। तो ऐसा सेक्टर उठाओ जहाँ पे ज़बरदस्त ग्रोथ हो, उसमें से कुछ टॉप टॉप स्टॉक्स को चुनो जो कि अभी के टाइम में वैल्यूएशन अच्छा वैल्यूएशन पे मिल रहा है, और उसके बाद उसमें सोचो आप इन्वेस्टमेंट करने के लिए। वो भी मैंने ये स्ट्रेटजी जो बताया आपको, एक रेंज में ट्रेड कर रहा हो, फ्लैट ट्रेड कर रहा हो तब, अदरवाइज़ तेज़ी में आप करोगे तो आपको लंबा वेट करना पड़ सकता है, हो सकता है ऐसा भी हो। बाकी आज के लिए कुछ इतना ही। वीडियो में कोई बाई सेल या फिर होल्ड की सलाह नहीं है, वीडियो केवल एजुकेशन पर्पज़ के लिए है। जो भी करना है अपने रिस्क पे कीजिएगा, फाइनल डिसीजन जो भी है अपने रिस्क पे लीजिए। मिलते हैं किस दूसरे वीडियो में। This video is only for education purpose.